नमस्ते एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, जय Uttarakhand. Friend, this is Rahul Rawat and once again I heartily welcome back to my official YouTube channel. I hope you all are absolutely fine. और मोस्ट अवेटेड वीडियो हमारे चैनल पर जिसके रिलेटेड में आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन आए over Instagram, anyhow I have to encounter and the fact is that जिसके लिए आप लोगों ने बहुत टाइम से हार्डवर्क करा था, फाइनली आप लोगों के लिए यूनिवर्सिटी ने ऑफिशियल वेबसाइट पर admit card रिलीज़ कर दिए हैं। ऑल राइट, आप सभी लोग जानते हैं कि Uttarakhand Open University ने 19 जुलाई 2024 से अपकमिंग एग्जामिनेशन प्रस्तावित होने वाले हैं यूनिवर्सिटी के अंतर्गत। और इसी के रिलेटेड में अगर आपका बैक परीक्षा है, चाहे आपका मेन एग्जामिनेशन है या इम्प्रूवमेंट एग्जामिनेशन है, उसके रिलेटेड में यूनिवर्सिटी ने ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोगों के लिए admit card डाउनलोड करने का ऑप्शन दे दिया है। आप लोग चेकआउट कर सकते हैं, लिंक हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर कर दिया गया है। तो I just thought सबसे पहले आप सभी लोगों को इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करूं वीडियो के माध्यम से। एंड वीडियो को आप लोग जरूर लाइक कर देना एंड मेक श्योर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, बिकॉज इस तरीके की लेटेस्ट अपडेट डिस्टेंस एजुकेशन के रिलेटेड में आपको हमारे चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करवाया जाता है। तो आज की इस खास वीडियो के अंतर्गत मैं बात करने वाला हूँ किस तरीके से हमें Uttarakhand Open University का admit card या हॉल टिकट डाउनलोड करना है, क्या क्या इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं और किस तरीके से आप अपना एग्जामिनेशन सेंटर वेरीफाइड कर सकते हैं। So without any further delay let's begin the video. Uttarakhand मुक्त विश्वविद्यालय का admit card डाउनलोड करने के लिए आपको यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करना होगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है download admit card का, जो लिंक विश्वविद्यालय ने ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड किया है। Uttarakhand Open University ने download admit card जुलाई 2024 एग्जाम के लिए यहाँ पर आप लोगों के पास लिंक दिया गया है। मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक अपलोड कर दिया है। वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप उत्तराखंड ओपन पर भी आप लोगों को लिंक देखने को मिल जाएगा। जिन भी कैंडिडेट्स ने हमारा Telegram group Uttarakhand open join नहीं करा है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। फॉर इंस्टेंस यहाँ पर student admit card examination type आप लोगों को यहाँ से सिलेक्ट करना होगा। अगर आप लोगों का मेन एग्जामिनेशन है तो रेगुलर सेलेक्ट करेंगे, और अगर आप लोगों का बैक पेपर है तो यहाँ से जाके आप लोगों को बैक पेपर सेलेक्ट करना होगा। उसके अलावा अगर आप लोगों के इंप्रूवमेंट एग्जाम है तो आप लोग यहाँ से इंप्रूवमेंट वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करेंगे। तो उसके बाद यहाँ पर एग्जामिनेशन टाइप जनवरी 2023 आएगा, और बाकी यहाँ पर अनदर ऑप्शन आप लोगों को नहीं मिल रहे हैं तो वो इन फ्यूचर आप लोगों को अपडेट देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, अभी फिलहाल यहाँ पर जनवरी दो ही admit card आप लोगों को देखने को मिलेंगे। बाकी जो उन लोगों का जुलाई 2023 सेशन है उनके लिए नेक्स्ट आप लोगों को अपडेट देखने को मिल जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पर लेटर टाइम पीरियड पर। लेकिन अभी फ़िलहाल यहाँ पर आप लोगों को जनवरी 2024 all semester students, whether it is back और इम्प्रूवमेंट वाले स्टूडेंट्स का देखने को मिल जाएगा। ऑल राइट, बाकी यहाँ से आप लोगों को यहाँ से पहले अपना एग्जामिनेशन टाइप सेलेक्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल रेगुलर रखा मैंने, यहाँ से एग्जामिनेशन जनवरी सेलेक्ट करा। यहाँ पर आप लोगों को अपना इनरोलमेंट नंबर एंटर करना है। ऑल राइट, जो भी आप लोगों का इनरोलमेंट नंबर है, अगर आपका सेमेस्टर कोर्स है तो यहाँ पर आप लोग अपना इनरोलमेंट नंबर एंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सर्च वाला ऑप्शन है, वहाँ पर आप लोग जैसे क्लिक करेंगे तो आप लोगों का admit card डाउनलोड होके आ जाएगा। फॉर इंस्टेंस के लिए मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए इनरोलमेंट नंबर एंटर कर रहा हूँ।
तो मैंने यहाँ पर अपना इनरोलमेंट नंबर एंटर करा, यहाँ पर प्रोग्राम, ईयर वो सेमेस्टर और डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। इसी तरीके से अगर आपका सेमेस्टर कोर्स है जनवरी 2024 आप लोग सेलेक्ट करके और अपना इनरोलमेंट नंबर एंटर करेंगे, प्रोग्राम यहाँ से सेलेक्ट करके उसके बाद आप डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप लोग डाउनलोड पर क्लिक करेंगे आप लोगों का admit card डाउनलोड होकर आपके पास आ जाएगा। इस तरीके से यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों के एग्जामिनेशन सेंटर की जानकारी दिया गया है, कब से कब तक आप लोगों के एग्जामिनेशन चलेंगे, सभी subject code wise and timing आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, तो आप लोग ये चेकआउट कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर आप लोगों को अनदर admit card डाउनलोड करना है तो यहाँ पर आप लोगों को रीसेट वाला ऑप्शन कर क्लिक करना होगा। यहाँ से आप लोग जनवरी 2023 सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अगेन आप लोगों को अनदर एनरोलमेंट नंबर एंटर करना होगा। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर अनदर एनरोलमेंट नंबर एंटर करा, उसके बाद मैंने यहाँ पर सर्च वाला ऑप्शन उसके बाद मैंने यहाँ पर सर्च वाला ऑप्शन पे क्लिक करा और यहाँ पर BA twenty three कोर्स है, सेकंड सेमेस्टर का है, यहाँ पर मैंने डाउनलोड करा और ऑलरेडी मैंने डाउनलोड कर रखा है एक admit card, तो इसलिए मुझे यहाँ पर दोबारा से अनदर स्टूडेंट का डाउनलोड करना है, इसलिए मैंने डाउनलोड अगेन पर क्लिक करा। तो इस तरीके से आप लोगों के पास स्क्रीन पर admit card देखने को मिल जाएगा। सो इस तरीके से आप लोगों को admit card देखने को मिल जाएगा। आप लोग क्रॉस वेरिफिकेशन कर सकते हैं अपना एग्जामिनेशन सेंटर जो भी आप लोगों ने सेलेक्ट करा था कि यूनिवर्सिटी ने वही एग्जामिनेशन सेंटर रखा है या फिर एग्जामिनेशन सेंटर आप लोगों के चेंज हो गए, वो आप लोग वेरीफाइड कर सकते हैं। यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। एग्जामिनेशन स्टार्ट होने से पहले आप लोगों को क्या-क्या इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन को फुलफिल करना है, तो यहाँ पर आप लोग वो रीड आउट कर सकते हैं। और जो भी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है वो मैंने टेलीग्राम ग्रुप पर भी आप लोगों के साथ शेयर कर दिए हैं। जिन भी कैंडिडेट्स ने हमारे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा है आप लोग जरूर ज्वाइन करें, लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। नेक्स्ट अब मैं यहाँ पर बैक पेपर की बात करने वाला हूँ। यहाँ से अगर आपका बैक पेपर है तो यहाँ से आप लोगों को जनवरी से सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आप लोगों को अपना एनरोलमेंट नंबर एंटर करना है। उसके बाद आप लोग सर्च पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर ऑप्शन आ गया है, यहाँ पर ऑप्शन आ गया है डाउनलोड करने का। तो इस तरीके से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं अपना admit card. उसके बाद यहाँ से आप लोग अपना एग्जामिनेशन सेंटर क्रॉस वेरीफाइड कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट कोर्स कोड में कौन-कौन से डेट में आप लोगों का कौन-कौन से टाइम पीरियड है वो आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं जिन्हें आप लोग रीड आउट कर सकते हैं। All right guys, I think that's sufficient for today and that's all about this video. If you still here then thank you so much for watching this one. I really appreciate that. I hope you like watching this video. Feel free to comment down whatever suggestion or feedback that you have for me. I would love to read them. And yes, once again, thank you so much. I hope you are having a very good day. Bye bye. I will see you very soon. Thank you so much.